और पूरी लोकतांत्रिक प्रद्धती से चुनाव के अधिकारियों की नियुक्ति होती है, मत्दाता सूची बनती है और फिर चुनाव का सुरुवात होता है। और हर साल हम चुनाव के पहले नई सदस्यता करते हैं। महमारी के कारण इस सदस्यता का हमारा अभियान समय पर हो नहीं पाया और जब सदस्यता नहीं होती है बूत से राष्टी अध्यक्ष तक बाकी के चुनाव नहीं होते हैं तब राष्टी अध्यक्ष चुना समवेदानी कुरूप से संभवी ही नहीं है कई बार भूतकाल में भी इस प्रकार के अलग-अलग मौकों के कारण राश्ट्रिय अध्यक्त के कारेकाल को एक्स्टेंशन दिया गया इसी परंपरा का अनुसरन करते हुए स्री जगत प्रकास नड़्डा जी को राश्ट्रिय कारेकानी ने आज सरवानूमत प्रस्ताव किया है स्री राधनात सिंग्जी ने इस प्रस्ताव को रखा और सभी भारतिय जनता पार्टी के सदस्यों ने इसको सहर्ष, हर्ष धन्वी के साथ सरवानुमत से स्विकार किया है कि जगत प्रकास नड़ा जी को जून दोजार चौबीस तक भारतिय जनता पार्टी के अध्यक्स के रूप में इनके कारेकाल को बढ़ोत्री की जाए नड़ा जी बीस जनवरी दोजार बीस को राष्टी अध्यक्स बने अध्यक्स बनने के बाद इस सदी की सबसे बड़ी महामारी वैसे देखे तो बीस भी सदी की भी सबसे बड़ी महामारी कोविड का सामना पूरे देश को करना पड़ा चुकि देश की कई राज्य सरकारे और केंद्र में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार होने के कारण स्वाभाविक रूप से इस महामारी का सामना करने में भारतिय जन्ता पार्टी के संगठन की भूमी का बहुत एहम हो जाती है नड्डा जी के नेत्रुतों में भारतिय जन्ता पार्टी का पूरा संगठन बूत से लेकर राष्टी अस्तर पर सेवा ही संगठन है इस मंत्र के साथ काम में चूटा धेर सारे गाओं में चाहे गरीबों के घर पे मदद पहुचानी हो अन्न पहुचाना हो जिनके कोविर के लक्षन देखे गएं उनको टेस्ट के लिए अस्पताल ले जाना हो जिनका कोई नहीं था उनकी सुस्रूसा से लेकर अन्तिम संसकार तक सारे कोविर की महामारी की धति रोद को पार करने में भारती जनता पार्टी के करेकरताओं ने बहुत महतोपुन भूमी का निभाई और नडड़ा जी ने उस कठीन काल के अंदर एक वाइबरंसी के साथ संगठन को सेवा के काम में जूड़ा और मैं तो आप सबको आगरा करता हूँ कि हमारा जो डॉक्यूमेंटेंशन है सिवा ही संगठन है इस सूत्र का उसको आप जरूर देखे तो आश्चर जनक तरीके से एक रातनितिक दलका संगठन की इस प्रकार से महामारी में सिवा करत सकता है उसका ज्वलंत उदाहन बारतिय जनता पार्टी ने नड़्डा जी के अध्यक्ता में देश के सामने रखा, दुनिया के सामने भी रखा उनकी राष्टी अध्यक्ता में ही हमने बिहार में सबसे जादा स्ट्राइक रेट प्राप्त किया महराश में भी NDA को घिन ले तो हम फिर से चून कर आए हरियाना में भी हमारी सरकार बनी इसके बाद उत्रप्रदेश, उत्राखन, मनिपूर, आसाम, गुजरात इस सब जगे भारतिय जनता पार्टी ने एक बहुत बड़ी सफलता हासिल की है बंगाल के अंदर भारतिय जनता पार्टी ने तीन सीट से 77 सीट का बहुत बड़ा फासला एक ही पांच साल में ताई किया और हम तामिलाड और दक्सिन के राज्यों में भी तेलंगाना में भी एक ताकात बनकर धीरे धीरे सैन सैन उभर कर आ रहे हैं उत्तर पूर्व के सभी राज्यों में हमारी सरकार ही तो बनी थी परन्तु संगठन का विस्तार बाकी था नद्डा जी की अध्यक्ता में हमने उत्तर पूर्व के नौर्थिस्ट के सभी राज्यों में संगठन को नीचे पहुँचाने में हमने बहुत बड़ी सफलता प्राप्त की है गोवा में भी हम हैट्रिक लगा कर तीसरी बार और पहली बार पूर्व बहुमत की सरकार बनाने में हम सफल हुए जैसे आप सब जानते हैं गुजरात के अंदर 156 सिटों के साथ गुजरात ने चुनाओ के सभी रेकोर्ड तोड़ते हुए 53% मत और 156 सिटों के साथ हमने प्रचंड विजय हासिल किया मोधी जी का जो करिशमाई नेतुर्ट। है जो लोगप्रियता है वो लोगप्रियता को मत में परिवर्तित करने में और मत को मत दान मतख तक पहुँचाने में नद्दा जी का नितुरत में संगठन का बहुत बड़ा योगदान रहा है, मोदी जी की लोगप्रियता को पूरे देश भर के अंदर इसको आधार बनाकर भारतिय जनता पार्टी के काम को विश्तार करने में भी उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है सरकार की योधनायों और सरकार के कारेक्रम और विशेश कर किसान कल्यान के कारेक्रमों को हर किसान तक हर जन जन तक पहुचाने में स्री नड़ाजी ने बहुत महतोपून भूमिका नुबाई है उनके कारेकाल में 120 से ज्यादा विदान सबाओं के चुनाओ हुए हैं इसमें से 73 विदान सबाओं के चुनाओं में भारतिय जनता पार्टी की जीत हुई है तेलंगाना बंगाल में एक सांदार माहोल खड़ा करने में भी हमें बहुत सफलता प्राप्त हुए जम्मु कस्मिर में BDC के इलेक्षन हो या देश बर में हुए स्थानिय इकाई के चुनाओं सब में भारतिय जनता पार्टी ने यस प्राप्त किया है उनके नेत्रूतों में बुथ ससक्तिकरण अभियान के तहट एक लाग तीस अजार बुथों को मजबूत करने का भी काम किया गया लोकसभा प्रवास योजना बना कर हर कारेकरता को लोकसभा प्रवास योजना के अंदर जोड़ा हर घर तीरंगा को बार्थिय जनता पार्टी के हर कारेकरता ने जन जन तक पहुचाने के साथी राष्ट्र भक्ति को और तीरंगा के सन्मान को हर जन के मन में पुना जागरित करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है सेवा ही संगठन और मोदी जी के जनम दिन को जोड़कर सेवा का पखवाड़ा ये दोनों कारेकरम सेवा ही संगठन ये कोविड के वक्त कारेकरम लिया गया और सेवा पखवाड़ा निरंतर भार्थिय जनता पार्टी मनाती है उनको नीचे तक पहुँचाने में बहुत बड़ी कामियाबी नड़ा जी के नित्रूतों में हुई है मन की बात को भी जन का कारेकरम बनाने में भार्तिय जनता पार्टी के संगठने बूत स्तर पर मन की बात को सुनने का जो कारेकरम बनाया इसको हम नीचे ले गए हैं और देश भर में एक विजय संकल्प सभाए और अपना बूत सबसे मजबूत एक दो अभ्यान हमेशा के लिए भारती जनता पार्टी के इतिहास में नड़ा जी की भारती जनता पार्टी को देन के रूप में जाने जाएंगे मुझे विश्वास है कि मोदी जी के नेतुरतों में नड़ा जी के संगरनात्मक नेतुरतों में 19 से भी ज्यादा बड़े भारती जनता पार्टी चून कर आएगी और मोदी जी फिर से इस देश के प्रधान मंत्री बन कर इस देश का नेतुरतों करेंगे इसका हम सब को भर्यसा है मैं समगरप पार्टी की ओर से स्री मन नड़ा जी को रदय पूर्वक बहुत बहुत बढ़ाई और सुबकामनाय देता हूँ हम सब की अनन्त सुपकामनाय स्टी नड़ जी के साथ है उनके नेतरुतों में पार्टी ने अपना पैंट भी बढ़ाया है, प्रसार भी बढ़ाया है और यस भी प्राप्ट किया है एक टीनों सेक्तत्र में नड़ जी के योगदान को पार्टी आज इसकी अनुमोदना भी कर बढ़ाती है और उसको स्विकारते हुए इनके कारेकाल को जून दोजार चॉबीस तक बढ़ाती है दन्यवाद